जो लोग अबुतालीब अलैसलाम को काफिर कहते हैं, उनसे मेरी एक छोटी सी रिक्ष्ट है, काम करें, अगर आप रसूल के सुनत पे अमल करते हैं, तो आप अपना निकाह काफिर से क्यों नहीं पढ़वाते हैं, क्योंकि प्रॉफित मौहम्मास अलाहू अलैसलाम का निकाह अब इस गधे से ये पूछो, क्या ये अपनी मा के मरने के बाद उनका नमाज जनाजा पढ़ाता है या नहीं, अगर नमाज जनाजा पढ़ाता है तो इसको भी नहीं पढ़ानी चाहिए, और नभी पाप की सुनत पे भी अमल करना चाहिए, क्यों मौमिनीन हजरते खदीज अब जनाजा नहीं पढ़ाया गया, तो जब उनका नमाज जनाजा भी नहीं पढ़ाया गया, अगर निका अभु तालिम ने पढ़ा तो क्या ये अपनी मा के नमाज जनाजा नहीं पढ़ाते, तो असले में बात ये है, जिस वक्त का ये वाक्या है निका पढ़ाने का, उस जनाजे के हैकाम भी उस वक्त तक नहीं आयते तो बगएर जनाजे की नमाज की दफना दिया गया था